दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे fan code ECS T ten match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा HUD वर्सेस टाइगर्स के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊं तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही कराए, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर हमारी फैंटेसी की टीम की, तो विकेट कीपर में सबसे पहले इमाल का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट रन में इन्होंने एक रन करे थे। उससे पहले अगर मैं बात करूं बारह रन करे, फिर अगर मैं बात करूं पच्चीस रन इन्होंने करे, फिर नाइन्टी थ्री रन इन्होंने करे और सोलह रन करे। दोस्तों परफॉर्मेंस देखोगे अच्छा रहा है और अगर ओवरऑल रिकॉर्ड भी देखोगे ना आप टी टेन में तो काफ़ी अच्छे बैट्समैन है दोस्तों, अटैकिंग बैट्समैन है, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। बाकी विकेट कीपर से कोई खास ऑप्शन हमारे पास है नहीं दोस्तों।
बैटिंग में अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पे फारूक का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट रन में साठ रन इन्होंने करे थे। उससे पहले अगर मैं बात करूं बारह रन करे, फिर इन्होंने नौ रन करे, फिर जीरो रन करे और पंद्रह रन करे। लास्ट पाँच मैचेस में बॉलिंग भी इन्होंने करवाई है और बॉलिंग से तीन विकेट भी निकाले। मतलब ये बंदा आपको ओपन भी करके देगा और बॉलिंग भी करवाएगा, तो भाई और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। रज़ाई के बारे में बात करें, नंबर पाँच बैटिंग करेंगे प्लस बॉलिंग करेंगे। लास्ट मिनट में तैंतीस रन इन्होंने करे। उससे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों चालीस रन करे, फिर इन्होंने बाईस रन करे थे, फिर ग्यारह रन करे और सत्रह रन करे। लास्ट मैच के बारे में बात करूं, बॉलिंग से दो विकेट निकाले, उससे पहले जीरो विकेट निकाले, फिर एक मैच में बॉलिंग नहीं करवाई, फिर दो विकेट निकाला और जीरो विकेट निकाला। इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। बाकी कोई खास ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास है नहीं दोस्तों। अब यहाँ से खान का आपके पास ऑप्शन जरूर है। पहले ये बॉलिंग करवाए थे दो मैचेस में वो छः विकेट निकाल लिए, लेकिन अब बॉलिंग नहीं करवा रहे रिसेंट में। अगर करवाएंगे तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, तो फिर हम इनको अपनी टीम में रख सकते हैं। वहीं आज़ाद के बारे में बात करूँ, नंबर चार बैटिंग करेंगे। रिसेंट के बारे में बात करूँ, चार रन इन्होंने करे दोस्तों। उससे पहले इन्होंने अट्ठारह रन करे, फिर तेरह रन करे, जीरो रन करे और तीस रन करे। आप चाहो तो रख सकते हो। अगर मैं इनको अपनी टीम में रखूंगा तो टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। फिलहाल के लिए दो हमारे बैट्समैन रहने वाले। ऑलराउंडर के बारे में बात करें दोस्तों, आपके पास जो अच्छा ऑप्शन होने वाला है, पहले तो अहमद का आपके पास ऑप्शन है। लास्ट रन में इन्होंने अट्ठाईस रन करे, उससे पहले छः रन करे, फिर इन्होंने चौदह रन करे दोस्तों, फिर चार रन करे और जीरो रन करे। लास्ट पाँच में से सिर्फ दो ही मैचेस में बॉलिंग करवाई है और एक मैच में जीरो विकेट निकाला। उससे पहले भी अगर मैं बात करूं तो जीरो विकेट ही इन्होंने निकाले थे। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि ओपन करेंगे प्लस बैकअप दे देते अगर बॉलिंग करवाते हैं तो। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। रहमानी के बारे में बात करूँ, पहले थोड़ा सा ऊपर बैटिंग कर रहे थे, लेकिन लास्ट मिनट में नीचे बैटिंग करने आए थे, लेकिन मैं उससे कोई फ़र्क पड़ा नहीं। लास्ट मिनट में खैर बैटिंग नहीं आई थी। उससे पहले अगर मैं बात करूँ पच्चीस रन इन्होंने करे, फिर अगर मैं बात करूँ दोस्तों बत्तीस रन करे, फिर सात रन करे और पच्चीस रन करे। लास्ट वन में बैटिंग नहीं आई, लेकिन बॉलिंग से एक विकेट निकाले, उससे पहले फिर एक विकेट निकाले, फिर दो मैचेस में इन्होंने बॉलिंग नहीं करवाई थी दोस्तों, आप देख सकते हो। टोटल लास्ट पाँच में से दो मैचेस में इन्होंने बॉलिंग करवाते हुए विकेट निकाला है, बाकी एक में विकेटलेस गए थे। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं हक के बारे में बात करें, आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं। नंबर तीन बैटिंग करेंगे, लास्ट वन में ग्यारह रन करे, उससे पहले इकतीस रन करे, फिर इन्होंने अड़तालीस रन करे, फिर ग्यारह रन करे और सिक्सटी फाइव रन करे थे। इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। लास्ट रन में जीरो विकेट निकाले, उससे पहले अगर मैं बात करूँ दोस्तों तीन विकेट निकाले, फिर जीरो विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले, फिर जीरो विकेट। तो बैटिंग बॉलिंग आपको करके दे रहे इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। इकबाल लास्ट रन में थोड़ा से ऊपर बैटिंग करने आए थे नंबर चार पे और छब्बीस रन इन्होंने करे थे। उससे पहले जीरो रन करे, फिर सात रन करे, फिर आठ रन इन्होंने करे और छब्बीस रन करे। लास्ट पाँच मैचेस में बॉलिंग करवाते हुए दो विकेट भी निकाले, बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे देते, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर किसी और के बारे में बात करें, अहमद का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। नंबर तीन बैटिंग करेंगे, लास्ट में सोलह रन करे, उससे पहले इन्होंने तेईस रन करे दोस्तों। फिर अगर मैं बात करूँ पैंतालीस रन करे, उससे पहले पचास रन करे और जीरो रन करे। फिर अगर मैं बात करूँ लास्ट पाँच में से चार मैचेस में बॉलिंग करवाई है, लेकिन इनको विकेट एक ही मिला है, लेकिन और भी अच्छा कर सकते, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। जुवाक के बारे में बात करें, ओपन करते हुए आपको नज़र आ जाएंगे दोस्तों। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ तेरह रन इन्होंने करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ अट्ठारह रन करे, फिर इन्होंने सत्ताईस रन करे और चार रन करे। लास्ट पाँच में से चार मैचेस में बॉलिंग करवाते हुए पाँच विकेट निकाले। बैटिंग बॉलिंग आपको करके दे देते, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। टोटल छः मेरे यहाँ से ऑलराउंडर रहने वाले। बॉलिंग में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, इस्लाम लास्ट मैच खेले नहीं थे, ये मैच खेलेंगे, अपडेट कर दूंगा। मोमेंट का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब अगर मैं लास्ट मैच के बारे में बात करूं दोस्तों, तो लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं करवाई थी, लेकिन उससे पहले बॉलिंग करवाई, तीन विकेट निकाले, दो विकेट निकाले और एक विकेट निकाला। मुझे लगता है इस मैच में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, फिलहाल मैं इनको लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें, आलम का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। लास्ट राउंड में तीन विकेट इन्होंने निकाले, उससे पहले इन्होंने एक विकेट निकाला, फिर इन्होंने एक विकेट निकाला, फिर जीरो विकेट निकाला दोस्तों और एक विकेट निकाला। ये इनका परफॉर्मेंस है, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ, बाकी कोई मुझे अभी खास ऑप्शन नहीं लग रहा। दो मेरे बॉलर रहने वाले। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में अगर मैं बात करूँ, आप हक को कर सकते हैं, जुवाक दो अच्छे ऑप्शन आपके पास है और रजाई तीन हो जाते हैं। फिलहाल मैं हक को कैप्टन कर रहा हूँ दोस्तों और यहाँ से जुवाक को वाइस कैप्टन लेके चल। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम आपको इस मैच की हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। सबसे पहले आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम Telegram चैनल पे। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।